Hello friends, welcome to Indian Kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं very famous dish of Bengal, जिसे कहते हैं बेंगुनी या एग प्लांट फ्रिटर्स। ब्रिंजल बहुत ही न्यूट्रिशियस एक वेजिटेबल है। हालाँकि बच्चे इसे खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते, लेकिन आज हम बनाने जा रहे हैं very famous dish beguni. So let's begin. Beguni बनाने के लिए हमें बड़े साइज का बैंगन लेना है। उसे हम लंबाई की तरफ से काट लेंगे। आप जब बैंगनी बनाएँगे तभी बैंगन को काटिए, अदरवाइज वो काले पड़ जाएँगे। इसे मैंने पानी में भिगो रखा है। आप इनके ऊपर चाहें तो नींबू भी लगा सकते हैं, इससे हमारे बैंगन काले नहीं पड़ेंगे। अब इन बैंगन की स्लाइसेस को हमने पानी से निकाल लिया है। अब हम इन्हें थोड़ा मैरिनेट करेंगे। इसके लिए पिंच ऑफ हल्दी powder, pinch of red chilli powder और paprika, pinch of salt. Salt क्योंकि बैटर में भी जाएगा इसलिए थोड़ा सा ही सॉल्ट डालेंगे। थोड़ा जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर और थोड़ा अमचूर पाउडर। सभी मसालों को अच्छी तरह स्प्रेड कर लेंगे। बैटर बनाने के लिए अब मैं एक बोल बेसन ले रही हूँ। इसके अंदर मैंने एक चम्मच चावल का आटा डाला है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर है। नमक डालेंगे अपने स्वादानुसार, एक चौथाई चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, सफ़ेद तिल डाल रही हूँ मैं, और कलौंजी डाली है, कलौंजी आधी छोटी चम्मच। आज इसमें मैं थोड़ा चॉप्ड पुदीना भी डाल रही हूँ। गर्मी का सीज़न है, पुदीना बहुतायत से मिल रहा है। थोड़ा चॉप्ड कोरिएंडर, चिली फ्लेक्स हम डालेंगे, चॉप्ड गार्लिक, छोटा-छोटा गार्लिक काटा हुआ है। गार्लिक अगर आप नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। कुछ चॉप्ड ग्रीन चिली, आप स्पाइसी नहीं पसंद करते स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा ग्रेटेड जिंजर।
सभी मसालों को मिक्स कर देते हैं। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बैटर रेडी करेंगे। पानी थोड़ा थोड़ा ही डालिए, एक साथ डालने से लम्स हो जाएँगे और आटा ढीला भी हो सकता है। देखिए, अब हमारा बैटर इस तरह की पोरिंग कंसिस्टेंसी वाला है, ये रेडी है। अब हम बेगुनी फ्राई करेंगे। अब हमारे बैंगन भी मैरिनेट हो चुके हैं। अब हम इन्हें बैटर में डिप करेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं बैटर कोटेड बैंगन तेल में डीप फ्राई करूँगी। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। बेगुनी कितने अच्छे से फ्राई हुई है। बहुत ही क्रिस्पी लग रही है। और देखिए कितनी क्रिस्पी कोटिंग बनी है। अब ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है। मैं इसे निकाल दे रही हूँ। सो फ्रेंड्स, रेडी है हमारी क्रिस्पी यमी बैंगनी। और बंगाल में तो इसे बहुत ही चाव से लोग खाते हैं। इसे मूढ़ी के साथ भी खाते हैं और बंगाली थाली तो बिना बेगुनी के अधूरी ही है। अब इस पे थोड़ा चाट मसाला स्प्रिंकल करते हैं और इसको एंजॉय करते हैं। I hope you like this recipe. Please do like, share and subscribe my channel. Cook with the best.